Welcome to C A Guru ji classes dot com. आज इस वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन है। जैसा कि आपने देख लिया है थंबनेल पे, Cash Transactions के बारे में डिस्कशन करेंगे as per income tax act. GST के लिए चाहिए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। आप स्क्रीन पे मेरे पीछे देख पा रहे हैं बहुत सारे कोर्सेज के नाम लिखे हैं। हमारी वेबसाइट ca guruji classes dot com पे कोर्सेज का सेक्शन है, कॉम्बो कोर्सेज और फ्री में पढ़ने के लिए आर्टिकल्स टैक्स अपडेट सेक्शन में अवेलेबल है। एक बार इस वेबसाइट को ज़रूर विजिट करें अपनी नॉलेज को इम्प्रूव एंड एनहांस करने के लिए। तो चलिए Cash Transactions को समझते हैं। किसी भी लेन देन को करने का दो तरीके आपके पास अवेलेबल हैं, इन्हें हम Transactions कहते हैं। चाहे आप इन Transactions को कैश में कर लो या other than cash. Other than cash कौन से मोड हो सकते हैं, जैसे कि आपकी नेट बैंकिंग हो गई, इंटरनेट बैंकिंग से आप कर सकते हैं, कार्ड्स हो गए आपके क्रेडिट या डेबिट कार्ड, आपके वॉलेट्स हो गए, आजकल बहुत ज़्यादा लोग इसे यूज़ करते हैं, यूपीआई हो गया, ठीक है। तो गवर्नमेंट ना इन्हें तो कहती है कि बढ़िया है, आप इन तरीक़ों से करो बिकॉज इनकी ट्रैकिंग बहुत ईजी है, पर गवर्नमेंट Cash Transactions को थोड़ा सा प्रोहिबिट करती है। इसीलिए कुछ Transactions पे गवर्नमेंट ने लिमिट लगा रखी है कि आप कर तो लो कैश expenses, पर हम देंगे आपको लिमिट। अब Transactions होती किस तरह की है, हम क्या-क्या चीज़ें purchase करते हैं, वो चाहे गुड्स कर रहे हो आप, सर्विसेज purchase कर रहे हो, फिक्स्ड एसेट्स purchase कर रहे हो, ठीक है, कोई भी आप खर्चा कर रहे हो, ये होती है हमारी Transactions, ठीक है। या फिर ये तो हो गया आप खर्चा कर रहे हो, या फिर आप किसी को कुछ सेल कर रहे हो तो उससे पैसा ले रहे हो, या फिर आप किसी को उधार दे रहे हो, लोन, ठीक है, लोन देना, गिवन, या एक्सेप्ट करना, ठीक है, इस तरह की Transactions, या किसी को डोनेट करना, ये इस तरह की Transactions आप करते हो जनरली कैश में। आपको ये Transactions कैश में करना इजी लगता है। अब हम समझते हैं ये ऐसी Transactions जो आप कैश में करना आपको पसंद है, क्या Income Tax department उनके लिए लिमिट्स लगाता है। बढ़ते हैं मेरे आर्टिकल की तरफ। यहाँ आप देख सकते हैं स्क्रीन पे पूरा आर्टिकल मैंने यहाँ पे लिख दिया है, इसमें सारी डिटेल्स मैंने कवर की हैं, क्या-क्या Transactions है जो Income Tax department बताता है आपको कैश में नहीं करनी है। तो सबसे पहली ट्रांजैक्शन जिसकी मैं डिस्कशन कर रही हूँ वो है आपकी सेल रिसीट्स। गवर्नमेंट ने हमें एक रूल बताया है, उसके अकॉर्डिंग कोई भी पर्सन, पर्सन बहुत वाइड है Income Tax की लैंग्वेज में, individual, H U F, A O P, B O I, artificial juridical person, company, partnership firm, L L P, सभी की बात इसमें करी जाती है। कोई भी अलाउ नहीं है रिसीव करने के लिए कैश में एक अमाउंट जो दो लाख या उससे ज़्यादा का हो।
कैसा अमाउंट? अगर आपने in aggregate from a person in a day दिया लिया है, एक ही पर्सन ने आपको चाहे पचास पचास हज़ार करके चार बार में दो लाख या उससे ज़्यादा का पैसा दिया है, अलाउड नहीं है। अग्रीगेट देखना है। एक सिंगल ट्रांजैक्शन के लिए दो लाख दस हज़ार की मान लो सेल करी आपने, टोटल पूरा पैसा आप कैश में बिल्कुल भी नहीं ले सकते। In respect of transaction related to one event और ओकेजन फ्रॉम अ पर्सन, एक ही पर्सन से आपने इवेंट या ओकेजन के लिए जो ट्रांजैक्शन की है उसके भी दो लाख से ज़्यादा की ट्रांजैक्शन अलाउड नहीं है। अभी मैंने आपको पीछे कुछ ट्रांजैक्शंस बताई थी, उनमें एक एक ट्रांजैक्शन मैंने मिस कर दी थी। प्रॉपर्टी बाय करने के टाइम पे आप देते हो एक टोकन मनी, उसकी भी मैं बात करूंगी, बयाना बोला जाता है जैसे, उसकी भी डिस्कशन मैं यहाँ पे करूंगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आपको बिना स्किप किए एंड तक देखनी है। आप खुद तो देख ही रहे हैं, इसे आप शेयर भी कर देना और भी पर्सनस के साथ। पर इस प्रोविजन की कुछ एक्सेप्शंस है, ये प्रोविजन अप्लाई नहीं होगा जब ये रिसिप्ट करी जा रही है गवर्नमेंट के थ्रू या कोई बैंकिंग कंपनी, पोस्ट ऑफिस या कोऑपरेटिव बैंक। तो बैंक तो करते ही है एक्सेप्ट, आपको पता है, तो गवर्नमेंट और बैंक को यहाँ से हटा दिया है, या फिर कोई गवर्नमेंट किसी और क्लास को नोटिफाई कर दे, उन पर ये रूल एप्लीकेबल नहीं है। अदरवाइज आपको ध्यान रखना है, आपने दो लाख या उससे ज़्यादा की रिसीट्स, मैंने यहाँ पे वैसे आपको सेल के साथ इसे जोड़ के बताया, पर कोई भी रिसीट आपकी दो लाख या उससे ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए एक पर्सन से एक ही डे में अग्रीगेट सिंगल ट्रांजैक्शन के लिए या फिर इन इवेंट और ओकेजन फ्रॉम अ पर्सन। अगली बात करेंगे हम एक्सपेंस की। आपके बिजनेस में बहुत सारे expenses होते हैं, आप अपना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हो, यहाँ पे आपका सेल प्रोसीड्स या रेवेन्यूज होती हैं, यहाँ पे आपके सारे खर्चे होते हैं, है ना। खर्चों को क्लेम करके आपका प्रॉफिट या लॉस आता है। इस प्रॉफिट पे आप क्या देते हो? टैक्स। ठीक है, तो अगर मैं कोई खर्चा डिसअलाउ कर दूं, मान लो यहाँ पे आपने एक लाख का कोई खर्चा क्लेम कर रखा है, अगर मैं इसे डिसअलाउ कर दूं, मैं Income Tax हूं, मैंने कहा ये एक लाख का खर्चा तुम्हें अलाउड नहीं है, तो मान लो आपका प्रॉफिट आ रहा था पाँच लाख का, मेरे डिसअलाउ करते ही आपका ये प्रॉफिट हो जाएगा सिक्स लाख का, क्योंकि एक लाख का खर्चा मैंने आपका डिसअलाउ कर दिया, जिसे आपको देना पड़ेगा ज़्यादा टैक्स। तो एक्सपेंडिचर के केस में भी गवर्नमेंट ने लिमिट लगा रखी है। In case of a person incur any expenditure for his business और प्रोफेशन, तो बिजनेस प्रोफेशन के केस में अगर कोई पर्सन खर्चा करता है in respect of which payment और aggregate of payment made in cash in a day exceed कर जाती है टेन थाउजेंड, दस हज़ार से ज़्यादा का खर्चा आप कैश में नहीं कर सकते हो, करोगे तो hundred percent of this payment will be disallowed while computing the taxable income. साथ ही गुड्स कैरिज के लिए ये लिमिट थर्टी फाइव है दस हज़ार की तरह। अगर आप पेमेंट करते हो being made for plying, hiring और leasing of goods carriages, then limit is thirty five thousand instead of ten thousand. अब बात करते हैं अगर आपने फिक्स एसेट्स purchase करी हैं, क्या purchase करा है?
फिक्स्ड एसेट्स purchase करी हैं, उस केस में भी अगर आप कैश में पेमेंट करते हो In a day 10,000 or more, such expenditure is not included for the purpose of determination of actual cost of such asset, and this means that no depreciation benefit will be available on the capital expenditure. तो 10,000 से ज़्यादा की अगर फिक्स्ड एसेट आप कैश में purchase करते हो उस पर आपको इवन डेप्रिसिएशन का बेनिफिट भी नहीं मिलेगा और वो कॉस्ट उसकी अलाउ आपको नहीं करी जाएगी। Now very important discussion, taking और एक्सेप्टिंग लोन या डिपॉजिट। तो आप किसी पर्सन से अगर पैसा लेते हो लोन के लिए, डिपॉजिट के लिए या फिर any amount in relation to transfer of any immovable property, token money property को सेल करते हुए जो आप लेते हो वो भी अलाउड नहीं है। कितने अमाउंट की? 20,000 या उससे ज़्यादा की कैश में बिल्कुल भी अलाउड नहीं है। किसी से आप उधार ले रहे हो या फिर प्रॉपर्टी के टाइम पर आप सेल करते हुए अगर टोकन मनी ले रहे हो तो वो बिल्कुल भी आपको अलाउड नहीं है कैश में लेना 20,000 से ज़्यादा। इस बात का आपको ध्यान रखना, बहुत से पर्सन्स को इसकी नॉलेज नहीं होती। प्रॉपर्टी के केस में बहुत सारा कैश इन्वॉल्व होता है और वो ये गलतियां करते हैं। एक्सेप्शन में इसकी भी वही government, bank, post office, cooperative banks etcetera. अभी हमने एक्सेप्ट करने की बात करी थी, इसी तरह से आप रीपे भी नहीं कर सकते लोन या डिपॉजिट In cash. 20,000 या उससे ज़्यादा का लोन या डिपॉजिट आप कैश में बिल्कुल भी रीपे नहीं कर सकते, ये बिल्कुल ही प्रोहिबिटेड है। The aggregate amount of loan और डिपॉजिट और specified advance held by such person either in his own name और jointly with other person on the date of such repayment together with the interest if any is 20,000 और मोर, ये बिल्कुल ही डिसअलाउड है। और साथ ही गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट ने 2019-20 से TDS 2% का cash withdrawal of rupees 1 crore और मोर अनाउंस किया था सेक्शन 194 एन में। TDS आपका डिडक्ट करता है बैंक। इसे मैंने अपने आर्टिकल में इंक्लूड कर रखा है। यहाँ जिस फ्लायर से मैं आपको बता रही हूँ ये भी हमारे आर्टिकल में कवर है, लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मैंने दिया है। नेक्स्ट टू वेरी इंपॉर्टेंट, आप Donations अगर करते हो तो वो भी कैश में सिर्फ 2000 तक की अलाउड है, 2000 से ज़्यादा की डोनेशन आप कैश में नहीं कर सकते। इसी तरह से अगर आपने हेल्थ इंश्योरेंस कराया है, मेडिक्लेम कराया है, तो वो भी आपको कैश में आप उसका जो प्रीमियम है वो पे बिल्कुल भी नहीं कर सकते। तो मैंने आपको ये कवर करा दिया cash payment under business and profession transaction की जो लिमिट है एक्सपेंडिचर की 10,000 पर डे है, एसेट्स एक्वायर करने के लिए 10,000 पर डे है, और लीजिंग एंड हायरिंग अगर आप करते हो गुड्स कैरेज की 35,000 उसके केस में पर डे की लिमिट है। Then cash receipt under business and profession उसकी 2 लाख की लिमिट है। Then है हमारा अगर आप एक्सेप्ट करते हो लोन या डिपॉजिट्स उनमें 20,000 की लिमिट है। अगर आप रीपे करते हो सर्टेन लोन या डिपॉजिट उसमें भी 20,000 की लिमिट है, 20,000 से ज़्यादा कैश में नहीं कर सकते। फिर उसके ऊपर आपको ऑनलाइन मोड सिलेक्ट करने पड़ते हैं। TDS ऑन कैश विड्रॉल की डिटेल मैंने यहाँ पे डाल दी है, आप इसे पढ़ना। इसकी सेपरेट वीडियो अगर आपको चाहिए तो कमेंट कर देना।
Then tax audit की applicability, this is very important. Tax audit applicability on account of cash transaction एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर कोई पर्सन अपने बिजनेस की रिसीट्स या expenses कम से कम कैश में करता है तो उसकी जो ऑडिट की लिमिट है ना वो 10 करोड़ हो जाती है, यानी उसे 10 करोड़ तक कोई भी ऑडिट नहीं कराना होता। अदरवाइज पर्सन को 1 करोड़ तक ऑडिट कराने की रिक्वायरमेंट आ जाती है अगर वो Cash Transactions करते हैं। ठीक है, हम यहाँ पे 44 AD ADA की बात नहीं कर रहे हैं, अभी मैं आपको नॉर्मली बता रही हूँ कि 10 करोड़ लिमिट है अगर आप अपने बिजनेस में ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा Transactions अदर देन कैश करते हो और बिजनेस की कैश रिसीट्स या expenses. And formula to calculate cash repayment या पेमेंट भी मैंने यहाँ इंक्लूड कर रखा है। कैश रिसीट्स कैसे देखी जाती है, टोटल कैश रिसीट देखो, उसमें से कॉन्ट्रा एंट्रीज लेस कर दो, capital contribution, amount received from partners, bank deposit received, तो आ जाएगा आपका नेट कैश रिसीट्स। देन आपकी payments में से कॉन्ट्रा एंट्री माइनस करो, capital contribution paid, amount paid to partner and bank withdrawal, this is your net cash payment. इसका 5% देखना है, 5% से ज़्यादा की बिजनेस Transactions कैश में नहीं होंगी तो आप पर ऑडिट की 10 करोड़ वाली लिमिट एप्लीकेबल होगी, आप उसका बेनिफिट ले सकते हैं। तो ये इतनी इंपॉर्टेंट वीडियो है, और भी पर्सन्स के साथ शेयर ज़रूर करें। ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोस देखने के लिए इस वीडियो के नीचे भी बटन है सब्सक्राइब का, या फिर CA Guru ji YouTube channel पे आए और सब्सक्राइब पे क्लिक कर ले, ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है। अब आ जाइए हमारी वेबसाइट ca guruji classes dot com पे। यहाँ पे हमारे कोर्सेज एक्टिव हैं, कोर्सेज के कॉम्बो भी हमने बना रखे हैं, जैसे कि trademark, income tax, ITR, TDS, GST का course, automation of balance sheet, accounting with Tally Prime, TDS and TCS का बहुत फेमस कोर्स है, बहुत सारे पर्सन एनरोल कर चुके हैं। कंपनी रजिस्ट्रेशन, और आपको लग रहा होगा कि देखिए ये कंपनी रजिस्ट्रेशन यहाँ भी है, यहाँ भी है। अब इनके थंबनेल्स में डिफरेंस है, जो येलो कलर के थंबनेल्स हैं इनकी वैलिडिटी लिमिटेड है, और जो ये वाले थंबनेल्स हैं इनमें लाइफ टाइम वैलिडिटी है। कोर्सेज में कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ वैलिडिटी का फ़र्क है। और कोई भी चेंज आता है किसी भी एस्पेक्ट में तो साथ ही साथ कोर्सेज में वो कवर कर दिया जाता है, इसलिए हमारे कोर्सेज हमेशा अपडेटेड रहते हैं। तो आप जिस भी कोर्स में इंटरेस्टेड हैं, मान लीजिए आप इसमें इंटरेस्टेड हैं, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको सबसे पहले तो इस कोर्स को गो थ्रू कर लेना है पूरी तरीके से, ठीक है, क्या क्या आप इसमें लर्न कर पाएंगे। अगर ये आपकी नीड को सेटिस्फाई करे तो यहाँ पे आपके सामने है ऐड टू कार्ट का बटन। जैसे किसी भी वेबसाइट से आप शॉपिंग करते हैं ऐसे ही यहाँ से इसे आप ऐड टू कार्ट करें, और ऐड टू कार्ट करते ही आपसे कुछ बेसिक डिटेल्स आपकी मांगेगा, वहीं से आपका लॉगिन भी क्रिएट हो जाएगा। इसी वेबसाइट पे फिर आप लॉगिन करके डैशबोर्ड में एनरोल कोर्स में इन्हें देख पाएंगे। बहुत सारे पर्सन्स हमारे कोर्सेज का बेनिफिट लेके अच्छा खासा अर्न कर रहे हैं, मेरे पास काफ़ी फीडबैक्स रिसीव होती ही रहती हैं। तो आप भी अपनी नॉलेज को बढ़ाइए, बिकॉज नॉलेज इज़ पावर. और आप तो इस वीडियो को देख ही रहे हैं, और भी पर्सन्स के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you so much everyone, thanks for watching.